Hello and welcome to online concept. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं कि SSC सीजीएल का जो फॉर्म रिक्रूटमेंट आया है उसका इंपॉर्टेंट डेट क्या है, eligibility क्या है, age limit क्या है, कितने पोस्ट आने वाले हैं, सभी कुछ रिलेटेड हम लोग इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं इस वीडियो में। अगर आप अभी तक कैलेंडर से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट कैलेंडर ssc द्वारा जारी किया गया है वो नहीं देखें तो ज़रूर से देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और आने वाले समय में मैं रेगुलर वीडियो डालने वाला हूँ जिससे आपको जॉब notification से रिलेटेड काफ़ी हेल्प मिलने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर कर जरूर चलिएगा और नीचे कमेंट में हमसे कोई भी क्वेरीज रिलेटेड, एग्जाम, जॉब्स रिलेटेड पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं हम लोग और देखते हैं आगे क्या है इंपॉर्टेंट। सबसे पहले हम लोग इंपॉर्टेंट डेट से रिलेटेड हम लोग बात करें तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे आप देख सकते हो। इंपॉर्टेंट डेट जो बिगिन होने वाला है यहाँ पे जो 23 तारीख से 23/12/2021, मतलब आज 24 तारीख है, आज से फॉर्म आप स्टार्ट हो सके है, भर सकते हो बिल्कुल। इसलिए है बहुत फॉर्म भरना बहुत ही ईजी है, जो आप पहले से चला रहे हो उसमें कोई भी चेंज नहीं किया गया है। लास्ट डेट फॉर्म भरने का यहाँ पे देख सकते हो 23 जनवरी तक रखा गया है 2022। याद रखिएगा लास्ट डेट में फॉर्म को बिल्कुल ना भरे, बहुत ही प्रॉब्लम होने वाला है सर्वर से रिलेटेड। कोशिश कीजिएगा इसके 5 दिन पहले तक फॉर्म भरकर कंप्लीट कर लिया जाए। ऑनलाइन फ़ी पेमेंट आप बिल्कुल कर सकते हो। ऑनलाइन फ़ी पेमेंट करने के लिए आपके पास 2 दिन दे दिया जाएगा 25 तारीख तक, तो आप उसे भी कंप्लीट कर सकते हो। ई चालान से भी फॉर्म को भरा जा सकता है। करेक्शन का डेट भी इस बार बहुत नया चीज़ आया है, देख सकते हो करेक्शन का डेट इस बार डाल दिया गया है। करेक्शन का डेट यहाँ पे जारी कर दिया गया 28 जनवरी से। जैसे फॉर्म का एग्जामिनेशन डेट खत्म हो जाता है तो आपको 28 तारीख से आ, बिल्कुल 28 जनवरी 2022 से इस फॉर्म को करेक्ट किया जा सकता है। लगभग लगभग जब फॉर्म फिलअप ख़त्म हो जाएगा, मतलब 23 जनवरी, उसके 5 दिन बाद आपका करेक्शन के लिए डेट आ जाएगा, जो लगभग 3 से 4 दिन 5 दिन रहने वाला है। एग्जामिनेशन का डेट भी अनाउंस कर दिया गया, लेकिन एग्जैक्टली डेट अनाउंस नहीं किया गया। फिलहाल अप्रैल 2022 को होगा ये बता दिया गया है। एडमिट कार्ड तो 15 दिन पहले 10 दिन पहले आता है, ये तो आपको पता होगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है एप्लीकेशन फ़ीस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इसलिए है कि एप्लीकेशन फ़ी में भी कुछ चेंज देख सकते हो आप। यहाँ हंड्रेड रुपीज़ तो लगा था, उसके बाद एस टी एस सी के लिए कोई भी पैसा नहीं और फीमेल कैटेगरी के लिए भी कोई भी पैसा नहीं लगने वाला है। नेक्स्ट है age limit. Age limit से काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि 2022 जनवरी 1 का से देखा जाएगा। देखिए 2022 1 जनवरी को देखा जाएगा कि 18 साल आपका मिनिमम कब कंप्लीट हो जाता है। मतलब बोलने का मतलब ये है कि age limit जो है 1 जनवरी 2022 तक आपका 18 साल कंप्लीट हो जाएगा और आप पोस्ट के अकॉर्डिंग पोस्ट के अकॉर्डिंग आप age limit देख सकते हो। मैक्सिमम एज आपका 27 से 32 साल है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक PDF मिल जाएगा जो ऑफिशियल notification है, उस पर आप पोस्ट के अकॉर्डिंग age limit देख सकते हो।
एज रिलैक्सेशन भी दिया गया अलग अलग कैटेगरी वाइज, उसी PDF में आप देख सकते हो, वो रिपीट है, कोई भी चेंज उसमें नहीं किया गया है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं eligibility. तो आपको पता होगा SSC CGL के लिए आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। काफ़ी कमेंट भी मेरे पास आए हैं कि सर कौन सा यूनिवर्सिटी, प्राइवेट यूनिवर्सिटी, कोई भी यूनिवर्सिटी हो, आपका फॉर्म भरा जा सकता है। तो ये था कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी आपके लिए। अगर कोई भी क्वेरीज हो नीचे कमेंट में पूछ सकते हो और notification को ज़रूर से अच्छे से जानकारी याद रखना, क्योंकि लास्ट डेट के तौर पे आप नहीं फॉर्म को भरना। मेरा मानना है कि आप पाँच दिन पहले तक फॉर्म को भरकर कंप्लीट कर लीजिए। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.